बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to my kitchen. मैं हूं Chef Hafsa और आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही डिलीशियस से chewy garlic potatoes की रेसिपी लेके आई हूँ। ये बहुत ज़्यादा यमी बन के रेडी होते हैं, तो रेसिपी का कोई भी पार्ट मिस मत कीजिएगा। आइए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक पतीले में पानी उबाल लेंगे। इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून salt और इसमें ऐड करेंगे आलू। आलू का जो वेट है वो तकरीबन 440 ग्राम्स के आसपास होना चाहिए और आलू को अच्छी तरह से उबाल लेंगे। तो तकरीबन 20 मिनट हो गए हैं और आलू जो है वो अच्छी तरह से बॉईल हो गए हैं। आलू को हम निकाल लेंगे, इसको एक बोल में रखेंगे और आलू का हम सिंपल छिलका उतार लेंगे। आलू का छिलका उतार के हम आलू को अच्छे से मैश कर लेंगे। बिल्कुल फाइन मैश करना है इस तरह। साथ ही आज की वीडियो का लाइक टारगेट है टेन थाउजेंड, तो अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा। तो जी तमाम आलू को मैंने अच्छी तरह से मैश करके ऐड कर लिया है बोल में। अब यहाँ पे है मेरे पास 140 ml पानी। पानी में ऐड करेंगे हाफ टी स्पून salt यानी कि नमक और अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे। नमक को पानी में डिज़ोल्व कर लेना है। अब यहाँ पे मेरे पास potato starch, ये आपको इस तरह के पैकेट में मिल जाएगा किसी सुपरमार्केट से। ये ना हो तो आप यहाँ पे कॉर्नफ्लावर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। potato starch हम इसमें ऐड करेंगे 180 ग्राम्स और अब हम इस सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी जो कि नमक वाला मिक्स करके रखा था। थोड़ा थोड़ा करके पानी इसमें ऐड करेंगे और अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे। एक अच्छा सॉफ्ट सी डो बना के तैयार कर लेंगे। साथ ही पानी थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है हस्ब ज़रूरत, जितना भी आपको लगे कि इससे आटा सॉफ्ट गूंद जाएगा। तो जी यहाँ पे मैंने एक नरम सा आटा गूंद के तैयार कर लिया है। अब हम तकरीबन वन tbsp डो लेंगे और अच्छे से इसको इस तरह से देखें बिल्कुल कंबाइन कर लेंगे। अब हम डो की इस तरह से बॉल बना लेंगे, एकदम क्रैकलेस बॉल बनानी है। अब हम एक ग्लास बॉटल से इसके ऊपर इस तरह निशान लगा लेंगे और इस तरह से हमारे पास मशरूम की शेप आ जाएगी।
और इसी तरीके से हम तमाम बना लेंगे। तो जी देखिए, इस तरह से मैंने सारे बना लिए हैं। अब हम इसको कुक कर लेंगे। तो उसके लिए हम एक पतीली में पानी उबालेंगे और इसमें आलू इस तरह से ऐड करेंगे। तमाम आलू की पीस ऐड कर लेंगे। और इसको हमें दो से तीन मिनट के लिए उबाल लेना है। जब ये कुक होगा ना तो ये अच्छे से फूल के ऊपर आ जाएगा पानी के। तो देखिए बहुत ही अच्छे से कुक हो रहा है। ये बहुत ही च्यूई और बहुत ही डिलीशियस होता है खाने में। ये देखिए बहुत ही अच्छे से पक गया है। अब हम इसको एक छन्ने पे निकाल लेंगे। छन्ने से निकालते ही हम इसको एकदम ठंडे पानी में ऐड करेंगे। इससे ये और भी ज़्यादा च्यूई लगेंगे। और पानी में एक दो मिनट छोड़ने के बाद इसको पानी से निकाल के एक दूसरे बोल में ऐड कर लेंगे। अब हम इसमें बहुत ही मज़े के फ्लेवर्स ऐड करेंगे। तो सबसे पहले वन टेबल स्पून फाइन चॉप किया हुआ garlic, one tablespoon fine chop की हुई हरी प्याज का वाइट वाला part, one tablespoon fine chop की हुई हरी प्याज का ग्रीन वाला part, one teaspoon roasted sesame seeds यानी कि सफ़ेद तिल भुना हुआ, one tablespoon soya sauce, one tablespoon chilli sauce. Colour और हल्की सी स्पाइस के लिए हम यहाँ पे kashmiri lal mirch ऐड करेंगे one tablespoon, one teaspoon chicken powder, half teaspoon salt यानी कि नमक, हाफ टी स्पून वाइट शुगर। अब हम एक पैन में ऐड करेंगे थ्री टेबल स्पून oil. Oil को अच्छी तरह से हम एकदम गर्म कर लेंगे। गर्मा गर्म ऑयल को हम ऐड करेंगे गार्लिक और मसालों पे और इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। इसको हम बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। खाने में बिल्कुल राइस केक्स की तरह लगेंगे जो कोरियन तकबोकी होती है ना, वैसे इतने च्यूई हैं ये।
तो जी तैयार है बहुत ही डिलीशियस से chewy Garlic Potatoes. खाने में बहुत ही यमी है, तो मुझे तो ये बहुत ही पसंद आया। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, यूट्यूब चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।